तो दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है न्यू वीडियो में। आज हम जा रहे हैं Hanumangarh और आपको वहाँ के बेहतर दृश्य दिखाएंगे। तो आज हमारे साथ हैं
सच्ची मुश्किल हो जाते ना अपने दिक्कत
आगे हैं शशि भाई और ये है भुवनेश भाई, और हमारी गाड़ी सीधे आगे बढ़ रही है अपनी डेस्टिनेशन के लिए। तो दोस्तों फाइनली हम बढ़ चुके हैं बिलिंग के लिए। तो दोस्तों अभी हम पहुंच चुके हैं सतवादनी माता के मंदिर के थोड़ा सा नीचे और धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। और यहाँ सूरज की किरणें मेरी आंखों पे पड़ रही है बहुत ज़्यादा, ये देखिए ज़रा। तो दोस्तों इस वक्त हम पहुंच चुके हैं Bir Billing में और यहाँ से आपको सुबह सुबह के नज़ारे कुछ इस प्रकार के मिलेंगे। ये देखिए ज़रा, हम चाहते हैं आप बोलिए।
कुछ नहीं बोलना चाहते हैं, आज बड़े दिनों बाद चल रहे हैं हम ट्रैकिंग पे, तो देखते हैं।
हाँ तो थोड़ा हाँ थकान थकान सी महसूस हो रही है, हाँ हल्की हल्की, हाँ बाकी कुछ नहीं है।
हल्की थकान, सांसें ही ज़्यादा फूल रही है, बाकी तो
जब थोड़ा सा और चढ़ेंगे तो सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। यहाँ किसी ने अपना नाम लिखा है नगमा, ये देखिए ज़रा, नगमा लिखा हुआ है यहाँ किसी ने। और धीरे धीरे आपको यहाँ घाटियों में भी बर्फ दिखने का शुरू हो जाएगा धीरे धीरे। <laughs> मारला टपराड़ा शॉट लेना मजा है ना खाना। <laughs> कैसा स्वाद है, किसका कैसा स्वाद है?
बर्फ खाने का अलग मजा है,
<laughs> हाँ आज से बर्फा पानी बड़ा पितरा क्या बोलता भाई, <laughs> ताली ते गर्म करना वाली कहते।
बर्फ खाने का अपना बहुत अलग मजा है।
<laughs> तो दोस्तों आप अभी ड्रोन शॉट देखने वाले हैं और हमारा ड्रोन यहाँ बिल्कुल तैयार है। ये देखिए ज़रा, अभी ये आपको अच्छे अच्छे व्यू दिखाएगा। क्या बोलता?
अभी है कौन है कौन है?
हाँ। <laughs> तो दोस्तों अभी आपने एक ड्रोन शॉट देखा होगा, अभी आपको और भी ड्रोन शॉट देखने के लिए मिलेंगे।
मिट्टू खाने
<laughs> वाटर प्रूफ है ये। और वहाँ ऊपर है Hanumangarh, और अभी हम पहुँचे हैं चोर पानी के पास। <laughs> वो देखिए चोर पानी की गुफा, छोटी सी गुफा है, वहाँ से पानी की तलाश हो रही है।
पानी तक मिलना
हाँ पानी आया, पानी की बहुत कमी है।
करो अपना अपने
पानी मिला नहीं मिला? दोस्तों अभी हमको पानी नहीं मिला, इसलिए निराशा हाथ लगी है।
कारण बताएं पानी क्यों नहीं मिल रहा। तो ये जो कलयुग है ना, कलयुग जो हम गंद फैला रहे हैं गंद, उसका देखिए नेचुरल सोर्स सूख रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ, यही है, यही कारण है।
यहाँ चौबीस घंटे और तीन सौ पैंसठ डेज पानी मिलता था दोस्तों, और आज सूख गया या बर्फ खानी पड़ रही है।
हाँ हाँ सही वाला। हाँ देखिए <laughs> इनको तो ज़्यादा प्यास लगी है, बर्फ खा रहे हैं वो ज़्यादा।
थोड़े दिनों में मर जाएंगे, मरने वाले दिनों में।
<laughs> सही वाला। तो दोस्तों अभी सड़क की यात्रा ख़त्म हो चुकी है, अब सीधी चढ़ाई चढ़ने वाले हम, खड़ी चढ़ाई है। ये बंदे चढ़ाई चढ़ने के लिए पूरी तरह से तैयार हो चुके हैं। देखिए <laughs> जैकेट जुकेट खोल के पूरा
गर्मी का मौसम है।
<laughs> बड़ी मेहनत के साथ चढ़ रहे हैं, पकड़ पकड़ के। देखिए भुवनेश्वर भाई बैठ चुके हैं। <laughs> देखिए पकड़ के चढ़ना पड़ेगा। एक तो जूते के जूते के तलवे बिल्कुल ही घस चुके हैं, थोड़ा रिस्की होता है इस वजह से भी पकड़ के जाना पड़ेगा। हाँ सच्चू, फिर कैसा लग रहा है चढ़ाई चढ़ने?
शिमला ना निकल
<laughs> जी निकलना रहा।
बाकी सब ठीक है।
<laughs> हाँ ये देखिए बहुत मेहनत के बाद यहाँ तक पहुँच चुके हैं।
चारों हाथों पैरों से चढ़ाई हो रही है।
<laughs> बहुत मेहनत हो रही है अभी तो।
ये अभी एक्सप्रेशन बदले गए कैमरे के सामने थोड़े दिनों में।
देखो आपको अब दिखाएंगे कि हम कितने बहादुर हैं। देखिए <laughs> शकल दिखा भाई, <laughs> ये देखिए।
हाँ
पानी भी नहीं निकल रहा है बाहर। वो एक बंदे की हंस हंस के हालत खराब हो चुकी है। देखिए मेहनत, पानी पीने के लिए भी मेहनत लग रही है।
I am tired of
पानी निकल रहा है देखिए।
I
एक बंदा बहुत नीचे है, इसे चला नहीं जा रहा है।
love me.
और एक पहुंच चुके हैं हमारे भुवनेश भाई।
मैंने तो बोला था कि ये नौसिखिए Tracker को मत लेके आओ अपने साथ।
Love.
देखिए
This is the night when these words sigh.
पहाड़ों के घाटी है बहुत ज़्यादा, गिर गए नीचे तो आधी पथरी एक हो जाएगी।
Come with me. There are people who cannot speak without smiling, but they would take me from your hand,
आ जाइए
or they would try, they would try. This is the murmur of the land.
दोस्तों, आप मेरे पीछे देख सकते हैं पहाड़ दिख रहे हैं बड़े बड़े, बर्फ से लदे हुए।
This is the sound of love's marching band,
और अभी हमें इससे ऊपर की खड़ी चढ़ाई करनी है, वो भी दिखाएंगे हम आपको।
and how they hold you like a gun, and how I sing you like a song I heard when I was young, buried for a
क्या हुआ भाई,
थोड़ा
night like this, buried for a night like.
थोड़ा गिरना <laughs> बस ये वाला बुझिए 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 वाला। हाय, हाथ पूरे ठंड से सिकुड़ चुके हैं। देखिए ऐसे बहुत मुश्किल से चढ़ रहा जा रहा है। देखिए बंदे बड़े मुश्किल से चढ़ाई चढ़ रहे हैं, खड़ी चढ़ाई है, बहुत ही टफ है रास्ता। हाँ वाह, तीरे क्यों होता तू तो क्या वीडियो ही ते मैं ऊपर कड़े घसीट दे रहे भाई, मजा आई गिरा। <laughs> मैं मोटा वाला करना गम गमा गम तगड़ा। थोड़ा टफ रास्ता है चढ़ाई करने में, पैर फिसल रहे हैं बहुत ज़्यादा। एक तो जूते के तलबे पूरे घस चुके हैं, इसलिए चढ़ाई में थोड़ी कठिनाई हो रही है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं बोलने के लिहाज से कि कितना टफ है रास्ता।
और आने की तो सोचे भी मत।
<laughs>
एक ही नहीं फिर पड़ना फिर भाई
दोस्तों अभी पैर फिसल गया और गिर गया,
अभी मच्छी मार दी दो।
दो मच्छी मर गई यहाँ। देखो हाथ लाल हो चुके हैं पूरी तरह से। दोस्तों आप नीचे देख सकते हैं कितनी ज़्यादा फिसलने वाला है। अगर आपका पैर फिसला तो सीधे नीचे जा, नीचे जाएंगे आप, इसलिए ध्यान से जाएं। बहुत ही टफ है रास्ता चढ़ने में। तो दोस्तों अभी बर्फ़ में चढ़ना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, तो हम वहाँ से चढ़ेंगे सीधा और यहाँ से मुड़ के सीधा वहाँ से जाएंगे, क्योंकि हाथ पड़ रहे हैं। तो देखिए बहुत लाल हो चुके हैं हाथ मेरे पूरे, और दर्द हो रहा है ठंड ठंड के कारण। तो अब हम यहाँ से जाएंगे। चलिए भाई चलो, धीरे धीरे पर्वत घिरे। दोस्तों यहाँ से पहाड़ियों का नज़ारा देखिए ज़रा, इतना ब्यूटीफुल है। मित्रों आप सभी को इस खुली वादियों में एक गूंजती हुई आवाज़ सुनाएंगे। देखो जब हम बोलते हैं यहाँ ऐसी वादियों में तो आवाज़ कैसे गूंजती है, सुनना भी आपको सुनाई दी होगी कैसी आवाज़ है, पूरी तरह गूंज जाती है। पिछली बार हम इस रास्ते से गए थे सीधी, और ये थोड़ा डेंजरस रास्ता है, तो आज हम जाएंगे इस रास्ते से, थोड़ा अच्छे वाले रास्ते से। देखो दोस्तों हम फिर से उसी रास्ते से जा रहे हैं, परंतु देखते हैं आगे से कैसा टर्न होता है रास्ता। दोस्तों हमें थोड़ा इससे ऊपर चढ़ना है, तो रास्ता थोड़ा टफ है। यहाँ से नीचे के लिए खाई देखिए सीधा नीचे, ये देखिए बंदे कैसे नीचे की तरफ जा रहे हैं।
रास्ता टफ है थोड़ा। आजा इस इस पार रख पूजा ना। बहुत टफ था यहाँ से ऊपर को चढ़ना क्योंकि बार बार पैर फिसल रहे थे। आज इन्हें सोची तेरे बंदे हो टपकाने भी। क्या बोलते भाई,
ये होना था।
बहुत टफ चढ़ाई। आ जाओ रामा आया,
बच्चा पकड़ पकड़ आया ना,
रामा कने कोई जल्दी नहीं।
क्योंकि बर्फ है ना तो पता ना,
हाँ
तब ये बर्फ है ढक कर ना, हाँ से पता रास्ता है।
हाँ सही बोला। हो हो यहाँ से जाया जा रहा है। हाँ और क्या मतलब तिनके का सहारा। बहुत ही टफ है यहाँ से सीधा नीचे। फाइनली Hanumangarh पहुंच चुके हैं, कठिनाइयों का रास्ता पार करते हुए। फाइनली Hanumangarh पहुंच चुके हैं। सेकंड टाइम दोस्तों, सेकंड टाइम आया हूँ यहाँ और हर बार अलग ही नज़ारे देखने को मिलते हैं, अलग ही एक्सपीरियंस होता है यहाँ का। और यहाँ शांति है, मन एकदम शांत हो जाता है बिल्कुल।
खाने में अलग अलग डिशें, ये परोंठा, ये चावल रोटी, ये आलू, ये अचार, ये मिक्स
रास्ते में क्या खा सकते हैं? बड़ी बड़ी
ये बड़ी, वो बड़ी है जो तुड़। हाँ ये मिट्टू, आप उसको ऐसे खा सकते हैं, देखिए बस हो गया। <laughs>
और ये खाना।
तो दोस्तों अभी यहाँ से Drone shot लेने वाले हैं, तो चलिए अब आपको मिलते हैं ड्रोन में।
तो दोस्तों अभी हमने जो ड्रोन शॉट लिए होपफुली आपको पसंद आए होंगे। तो अब है बारी नीचे उतरने की। अब हम धीरे धीरे यहाँ से बर्फ को चीरते हुए नीचे उतरेंगे, फिर मिलते हैं आपसे। चलिए भाई, इस फूल को क्या बोलते हैं?
फूल का नाम तो पता नहीं, शायद दंदयालु ऐसा कुछ बोलते हैं, पर एग्जैक्ट नाम नहीं पता कि, कि क्या है।
ये वैसे जब पड़ताल पड़तूड़ होती है तो उस वक्त इस फूल का उपयोग किया जाता है। ये बहुत ही पवित्र फूल माना जाता है।
मतलब जब हमारा pahadi कल्चर में जब ऐसे देवता देवता से पूछ पाछ डालते हैं उस टाइम से चेक करते हैं इसको, क्योंकि ये pahadi में मिलता है तो एकदम साफ माना जाता है इसको, मतलब पवित्र।
हम्म हाँ, इसका उपयोग होता है। हाँ हाँ, पवित्र माना जाता है। बहुत ही कठिनाई भरा भरा रास्ता है, धीरे धीरे इसको पार करेंगे। ये देखिए,
बहुत अच्छे, चलिए जल्दी आ।
बर्फ से भरे पहाड़ों में चलते हुए
खतरों के खिलाड़ी। Can we skip to the good part? बहुत ही ज़्यादा अमन कुमार गिरते पड़ते हुए devbhoomi vlogs फॉलो कर सकते हैं। और फन हो फन तो अपना भी हो गया था, लेकिन आप देख नहीं पा रहे होंगे शायद।
बहुत ही कठिन रास्ता, नीचे लो नीचे चलते चलते उतरते उतरते हाथ बिल्कुल ठंड गए, ठंडे हो गए हाथ बिल्कुल। घसीट मारवा ये थी।
पहले से पता कितनी जोर से
घसीण मार घसीण मार घसीण ए ते थी थोड़े घसीण मारना मन नहीं उतर होना चल आई जा आई जा ये तक घसीण मार।
देखिए
हमारे एडवेंचर बंदे,
बाबा ड्रीम्स
बहुत ही कठिन भरा रास्ता,
इस बार नहीं रहा।
हालत दो गुना तेजी से फट रही है। पूरे पैरों में बर्फ बर्फ भर चुकी है।
अपना
हाँ
वीडियो
हाँ
एकदम रास्ते में वो बुदक सरकार
ये तो ओए सख्त है बाबा ये तो हम मगाने। दोस्तों हाथ ठंड चुके हैं बुरी तरह, कड़क हो गए हाथ, सुन्न हो गए हैं, पता नहीं चल रहा है उंगलियों का। और नीचे पैर का तो बुरा हाल हो गया है, बर्फ ही बर्फ घुस चुका है अंदर,
तेरे जूता फट गया।
मेरे फट रहे हुए।
चारों तरफ कोहरा ही कोहरा।
वो सट जाता है बर्फ हम
ये तो बर्फ हो मारी
मोटा बर्फ होगा ना
सही लड़ू सकते लड़ू सकते
कुछ लग मस्त छाई
ठंडी आग है ये, ठंडी आग जो जलाती है।
रशिया जांदे एयरपोर्ट का बोलते हैं दो घुट लगन दे दौड़ मोटा ठंडू ना
वो उड़ चुका है ये।
इसमें सड़ो एक बार तो भाई बम फेंका भी बम। दोस्तों ऊपर से उतर चुके हैं Hanumangarh से, काफी नीचे आ चुके हैं। अब धीरे धीरे इससे नीचे उतरेंगे। बहुत बर्फ है यहाँ और पैरों में पूरा बर्फ घुस चुका है। ये देखिए जरा, देख सकते हैं आप कितना बर्फ घुसा है अंदर। निकालते हैं इसको भी। ये देखिए
तीन मिस हो चुका है।
ये देखिए बहुत बड़ा धचका लग चुका है। बंदा भी अभी गिरा ऊपर से और लोगों का मनोरंजन हो गया यहाँ। देखिए बर्फ की काफ़ी कठिनाई वाली चढ़ाई चढ़ के अब हम एक अच्छे से एरिया में आ चुके हैं और धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। तो दोस्तों अभी हम यहाँ रुके हैं कुछ ड्रोन शॉट लेने के लिए। वहाँ यहाँ का सब व्यू बहुत ही तगड़ा है, तो यहाँ से हम कुछ ड्रोन शॉट लेंगे अभी। तो चलिए मिलते हैं आपको ड्रोन में। पेड़ वाला देखो दोस्तों, ये है सामने जिसमें कहा जाता है कि एक ही पेड़ में सात पेड़ उगे हुए हैं। ये देखिए, जय माता दी। और नंगे पैर हम जा रहे हैं बर्फ में। देखिए अभी भी नंगे पैर है, चीखें निकल रही बंदों की बहुत ज़्यादा। जय हो माता।
फाइनली विलंग पहुंच चुके हैं और आज का व्लॉग यहीं पे समाप्त किया जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट में, ठीक है, तब तक बाय।